तो बैसके लिए दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करूंगा कि अगर आप नेक्स कम्पिनी में जा रहो किसी भी कम्पडी में अगर आप स्विच्छ कर रहे हो अगर आपके पीफ यानि की जो एप्प करता है अगर उसमें कोई प्राबलम है तो नेक्स कम्पडी को पीफ नमर देना चाहिए या पिएफ नमर नहीं देना चाहिए तो पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखते रहना आपको जितना भी कन्फूजन है डाउट है पूरा किलियर हो जाएगा और वीडियो सुरू करने से पहले करूंगा च्छोटी सी रिक्वेस्ट लिकर आप मेरे पर नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब पर कर बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए तो जड़धा तरह में रहते वीडियो को शुरू करते हैं नमस्कार दोक्तों मैं शुक्राइब आप अपको अपना आईटी इंजिजिएर यूटीब चैनल तो चुरू करते है के बाद तो दोस्तों मैं बता देना चाहता हूं यहां प्य५ नमर दो तरीके क्यों होते हैं दो तरीका यहाया पर इंता सेंस यह ज्य है कि अगर आप कमपनी को प्यॉस नमर नहीं दे सकते हो इनकेस अगर आप प्यक्स नमर नहीं देते हो तो वह तो यह और क Almr downward और generate करती है एक नए प्याफ अकाउंट बनाती है एंड तुस्त यहाद एक benefit क्या होता है अगर आपकी previous company का जो old company है अब old प्याफ नमर new company को भी दे देंगे तो पर benefit है क्या होता है कि आप जो previous company है जो वो पीएफ है वो आप अपना पीएफ जितना पीएफ है account में यानि कि जितना वो आपका जितना पैसा है पीएफ के account है वो आप सारा पैसा transfer भी कर सकते हो next पीएफ नमर में लेकिन लेकिन इससे background verification में कोई भी problem नहीं होती है कि अगर आप next company पीएफ नमर नहीं दोगे तो company terminate कर देगी job नहीं देगी तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है दोस्तों पीएफ नमर आप दो या ना दो वो आप पे depend करता लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि company आप को जॉब नहीं देगी कोई और भी problem वहाँ पे खड़ी हो जाएगी कि दोस्तों यहां पीएफ का एक rule होता है सीधा सा फंडागर आप उस company को पीएफ नमर नहीं दे रहो तो company के वह पीएफ नमर वहाँ पे आपको generate करके self देगी अकाउन नमर वगयरा होता है वह फिरी आप cost open करवाती है और पीएफ नमर वगयरा भी उसी में add कराती है उसी में add in the sense कि उस person के लिए आकाउंट नमर भी फिरी देते हैं और इसके बाद में पीएफ नमर भी फिरी जनरेट कराते हैं और यहां दोस्तों बेनिफेट दोनों में हैं आप जो चाहूँ वो कर सकते हो लेकिन बेसिकली अगर मैं यहाँ पर बात करूं बैग्डाउंड वरिफिकेशन को लेके तो पर नहीं नहीं होता है यह वहाँ पर मैंनडेत्री नहीं नहीं होता कि अपको इसी आपके पंप कराना पड़ेगा वह आपके पास सुरु कराना पड़ेगा वह सारे दाल में अग dependence की जरूरत नहीं पड़ती हैं आप चब तो हाइड कर सकते हो you दे भी सकते हो, so I hope दोस्तों इस वीडियो से आपको काफी कुछ सीखने हो, मिटा हो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक को सेयर ज़रू करें, and अगर चैनल का भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रही बटन दे रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करें को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और उसके बाद बेल लाइकें को भी हिट कर लीजिए, ताकि मैं कोई नेक्स वीडियो अपलोड करूं तो वह मिस्त ना हो, इसके बाद भी अगर आपको कोई कॉमेंट्स है, को लिए नीचे मुझे कॉमेंट सकते हो, मैं उसका रिप तो झाल कर लीजिए मुझे सकते हो, मैं यसके बाहर आ बेल आपको कर लीजिए, यसके बाहर आपको कोई की बाहर आपको क झाल…